अलो फ्रेंट्स, वेलकम टू प्रोग्रामर्स को लाकवी आज हम पाइथन में नंबर पैटर्न कैसे प्रिंट कराना है उसके लिए कोडिंग लिखेंगे आज हम जो नंबर पैटर्न प्रिंट कराने वाले हैं वो ये हैं अगर आप इस फिगर को ध्यान से देखें तो ये नंबर पैटर्न रोज और कॉलम के फॉर्म में ही अरेंज है रोज और कॉलम का फॉर्म यानि की टैबलर फॉर्म में ये अरेंज है तो अगर हम इसको tabular form में arrange करते हैं friends तो आप देखेंगे यहाँ पे इस figure में 7 rows है rows का मतलब होता है यह horizontal line और 7 ही columns है friends यानि कि यह vertical lines 7 है और जो हमारी पहली row है उसमें केवल first column में ही number print है जो हमारी second row है उसमें 2 columns में number print है same way third row में 3 columns fourth row में 4 columns friends हम इसके लिए python में कैसे coding लिखते हैं चलिए अपन python start करते हैं सबसे पहले मैं यहाँ पे एक नया module लोगे friends इसको हम save करेंगे let us give it a name p-a-t-t-e-r-n 2.py आप इसको कुछ नाम दे दीजिए module को और python का module है इसलिए .py extension जरूर लगेगा अब friends मैं यह चाहती हूँ कि जैसे कि उस figure में seven rows का use किया गया था बट मैं यह चाहती हूँ user अपनी मर्जी की जितनी rows print कराना चाहता है उतनी rows print होँ तो अगर हमारे को user से value लेना है python में तो यहाँ पे हमारे को use करना पड़ेगा input function का मैं suppose end नाम का एक variable ले लेती हूँ उसमें मैं user से value input करवाऊंगी उसके लिए input function का use करेंगे हम input के अंदर आपको जो भी string लिखना है जो आप screen में print करवाना चाहते हैं suppose enter the number of rows मैं यह mention कर रही हूँ अपनी string के अंदर इस function को close करें but friends यह input function है वो हमेशा string के form में value return करता है हमको हमारे number चाहिए है user से हमको number मांगना है इसलिए हम input function का use करेंगे ताकि यह integer के form में हमारे को number मिल जाए अब friends मैंने बताया आपको कभी बे आप कोई भी चीज को tabular form में print कराना चाहते हैं या tabular form में use करना चाहते हैं उसके लिए आपको हमेशा nested for का use करना पड़ेगा nested for का मतलब होता है for inside another for हम दो for का use करेंगे दो for के लिए हमको दो loop variable चाहिए होंगे suppose हम outer for जो की outer for हमेशा rows के लिए होता है और inner for हमेशा column के लिए होता है suppose suppose रो के लिए हम a नाम का loop variable ले ले लेते हैं और जो inner for है यानि कि जो column वाला for है उसके लिए हम suppose b नाम का loop variable ले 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 लेते हैं तो जो बाहर वाला for है यानि कि outer for है वो rows के लिए है in range अब friends जो range function है अगर हम मैंने कहा कि हम user से value माग रहे हैं कि हमको कितनी number of rows वो print कराना चाहता है और वो हमने n में लिया है अगर मैं यहाँ पे friends n mention करती हूँ तो python में यहाँ पे जो mention किया हुआ number है उससे हमेशा एक value less print होता है less print होता है यानि कि अगर आपने n यूज किया है तो suppose user ने value डाली 5 तो print होगा 0, 1, 2, 3, 4 यानि 5 include नहीं होगा friends तो अगर आपको 5 भी include करना है तो यहाँ पे आपने जो भी user से value मांगी आप प्लस 1 कर दीजे तो वो last वाला number भी print हो जाएगा लेकिन range हमेशा 0 से start होता है बट मुझे तो 1 से print कराना है इसलिए यहाँ पे मैं 1 भी mention करूँगे कि 1 से start हो और end प्लस 1 तक print हो यह हमने outer वाला for लिख लिए inner for में हम b variable ले रहे है b नाम का variable ले रहे है यहाँ पे हम range लेंगे फिर से यहाँ पे भी friends मुझे 0 से नहीं 1 से print कराना है इसलिए मैं जरूर mention करूँगी 1 plus, sorry, comma second argument में ले रही हूँ मुझे चाहिए है जितनी भी number of rows है उतनी ही number of columns चले, उतनी ही बार column के लिए loop चले तो मेरी number of rows A के अंदर आ रही है friends A plus 1 अगर मैं mention करती हूँ तो A की value भी include हो जाएगी 1 by 1 चलेगी यानि की 1 पहले loop पहली बार में A की value 1 होगी second बार जब loop चलेगा तो A की value 2 होगी third loop में A की value 3 fourth में 4 और fifth में A की value 5 होगी यही चीज हम यहाँ पे mention कर रहे हैं A plus 1 यानि की फिर से 1, 2, 3, 4, 5 पूरा यहाँ पे मैंने column लगाया और कुछ भी चीज प्रिंट कराने के लिए हम यहाँ पे print statement का use करते हैं अब मुझे यहाँ पे B की value प्रिंट कराना है now one more thing friends print का जो हम statement यूज कर रहे हैं different version में different print का use होता है for example अगर आप 3x version यूज कर रहे हैं तो आपको print का function यूज करना है जहाँ पे आप round bracket की use करेंगे लेकिन अगर आप 2x version यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे print statement का use करेंगे जिसमें आप केवल print लिखिए और वो variable mention करें जिसकी value को आप print करा रहे हैं one more thing friends अगर आप चाहते हैं कि पहली चीज तो यह जब बाहर वाला for चलेगा friends तो compiler अगर यह सही है statement सही है या true है तो inner for के अंदर compiler interpreter जाएगा friends inner loop में जाने के बाद यह inner loop जब तक पूरा complete नहीं हो जाता तब तक inner loop चलता ही जाएगा और नहीं होगा अब friends अगर आप suppose हम third row में हैं third row में मुझे 3 3 3 3 चाहिए लेकिन वो same line पे चाहिए अगर आपको कोई भी चीज same line पे चाहिए तो python में comma का use करना होगा अग friends third row के बाद मैं जाती हूँ जो four print हो वो next line में print हो कोई भी चीज को अगर आपको next line में print कराना होता है next line में print हो यानि अगर next row में जा रहा है कभी भी interpreter अगर next row में आपको जाना है तो यहाँ पे आपको खाली print का use करना पड़ेगा जिससे cursor next line में आ जाएगा इस पूरे प्रोग्राम को हम control as से save कर लेते हैं और f5 की से run करने है user ने user से value मांग रहा है interpreter तो suppose user ने 5 एंटर किया तो यहाँ पे 5 आप देखिए 5 रोज प्रिंट हो रही है और maximum number of जो कॉलम है वो भी 5 है ठीक है अब friends अगर मैं यहाँ पे n प्लस वन नहीं लिखती मैं इसको अभी डिलीट कर देती हूँ control as से save कर लेती हूँ f5 की से run करती हूँ आप देखिए यहाँ पे मैंने n प्लस वन नहीं लिखा था n मतलब की row number of row number of row user ने 5 डाला है तो यह चलेगा 1, 2, 3, 4 only 4 times loop चलेगा 5th row print नहीं होगी क्योंकि range की हमेशा जो भी आप value देते हैं उससे 1 less चलती है इसलिए यहाँ पे प्लस वन मेंशन करना जरूरी है अब friends अपन next program या next number pattern print करते हैं उस next number pattern में आपको केवल एक change करना है पूरे program में अभी हम जो print करा रहे हैं वो क्या कर वा रहे हैं आप देखिए यह row है first row है हमने one print कराया second row में हमने one or two print कर वाया क्यों one or two क्यों print हो रहा है क्योंकि two number of columns है one, two, three number of columns कितनी है यहाँ पे three है one, two, three, four number of columns कितनी है यहाँ पे four है यानि कि column की value को print करा रहे हैं फ्रेंटजन बी print करा रहे हैं अगर आप यहाँ बी की जगे a print कराएंगे और control ऐसे save करिए f5 की से run करिए user से value मांगी suppose user ने value दी 5 आप देखिए यह one, two, second row में है तो two, two, two print हुआ third row में है तो three, three, three print हुआ fourth row में है four, four, four print हुआ यह difference है friends, हमने a जब print कराया है तो row की जो भी value है यानि one, first row में one, second row में two, third row में three वो print हो रहा है लेकिन जब हमने print statement में b print करवाया था friends तो b column के लिए था first में one और second row में two columns रहे हैं तो one और two third row में three column चाहिए हैं तो one, two, three यह difference है friends इस तरीके से आप थोड़ा सा experiment करके देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा तो यह program है आगे हैं more number pattern के programs देखने वाले हैं friends तो अगर आपने subscribe नहीं किया हो तो please जल्दी से यह channel subscribe कर लीजे and thanks for watching